चलिए अपनी will power test करते हैं। इमेजिन कीजिए कि आप देखने में बिलो एवरेज इंसान हैं। आपकी स्कूल में हमेशा लड़ाई होती रहती है, आपके टीचर्स और आपके घर वाले आपसे नाराज रहते हैं। आप फोर्थ क्लास में पहुंचते हैं और आप दो बार फेल हो जाते हैं। आपके साथ वाले सिक्स्थ में पहुंच चुके हैं। फिर आप एट्थ स्टैंडर्ड में पहुंचते हैं और आप तीन बार फेल हो जाते हैं। आपके कई साथ वाले लोग ग्रेजुएशन स्टार्ट कर चुके हैं। फिर आप ग्रेजुएशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम देते हैं और उसमें भी पांच बार फेल हो जाते हैं। आपके आस पड़ोस वाले सारे इंसान आपको लूजर समझते हैं, एक फेलियर। उसके बाद आप तीस जॉब इंटरव्यूज देते हैं और हर बार रिजेक्ट हो जाते हैं। और वो कोई ऐसी वैसी रिजेक्शन नहीं थी, वो एक्सट्रीम रिजेक्शंस थी। आप के एफ सी में जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हैं, चौबीस में से तेईस लोग सिलेक्ट हो गए हैं, सिर्फ एक इंसान है जो सिलेक्ट नहीं हुआ और वो आप हो। फिर आप पुलिस की नौकरी ज्वाइन करने जाते हैं, पांच में से चार लोग सिलेक्ट हो चुके हैं, दोबारा से सिर्फ एक इंसान सिलेक्ट नहीं हुआ और वो आप ही थे। आप अपने कजन के साथ एक फोर स्टार होटल में जॉब लेने जाते हैं। दो घंटे गर्मी में लाइन में खड़े रहने के बाद आपका कजन, जिसके आपसे भी कम मार्क्स हैं, उसे सिलेक्ट कर लिया जाता है और आपको रिजेक्ट कर लिया जाता है। इस मोमेंट पे इतने फेलियर्स के बाद हम में से मैक्सिमम लोग क्विट कर देंगे कि यार मुझसे अब और फेलियर सहन नहीं होते, मुझे लाइफ में और कुछ नहीं करना, I quit. But Jack Ma, जिनके साथ एक्चुअल में ये सब चीजें हुई हैं, उन्होंने क्विट नहीं किया और इसीलिए आज वो दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं और उनका I P O आज तक का सबसे बड़ा I P O है, इवन बिगर देन गूगल। तो आइए नजर डालते हैं Jack ma की स्टोरी पर। Jack ma पैदा हुए थे पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ साउथ ईस्टर्न चाइना में, जिस जगह का नाम था हैंगजू। उनका एक बड़ा भाई और छोटी बहन थी। ये उस वक्त की बात है जब चाइना वेस्ट से पूरी तरीके से आइसोलेटेड था और उनके घर वालों के पास उन्हें पालने के लिए बहुत कम पैसे थे। नाइनटीन सेवेंटी टू में प्रेसिडेंट निक्सन उनके शहर आए थे, जिसकी वजह से उनका शहर फेमस हो गया और वो एक टूरिस्ट प्लेस बन गया। Jack ma को इंग्लिश सीखने का बहुत ज्यादा शौक था, इसीलिए वो टूरिस्ट के फ्री गाइड बनते और उनसे बातचीत करके अपनी इंग्लिश इंप्रूव करते। उनको ये निकनेम जैक उनके एक टूरिस्ट फ्रेंड ने दिया था। बहुत सारे फेलियर्स के बाद नाइनटीन एटी एट में Jack ma अपने शहर की सबसे कम फेमस यूनिवर्सिटी से पास हुए। उसके बाद वो तीस से ज्यादा जॉब्स में रिजेक्ट हो गए और फाइनली एक लोकल यूनिवर्सिटी में एज एन इंग्लिश टीचर बारह डॉलर पर मंथ की सैलरी में जॉब ज्वाइन कर ली। नाइनटीन नाइंटी फाइव में जब पहली बार वो यू एस गए तो वहां पर उन्होंने पहली बार इंटरनेट के बारे में सुना, जिसको देखकर वो बहुत ज्यादा इंप्रेस हो गए। वहां पर उनके दोस्त ने उन्हें कंप्यूटर पर कुछ भी सर्च करने के लिए कहा, लेकिन वो कंप्यूटर को टच करने से भी डर रहे थे। बहुत कन्विंस करने के बाद Jack ma ने इंटरनेट पर बियर शब्द सर्च किया। वहां पर उन्होंने देखा कि बियर शब्द से रिलेटेड हर देश का डेटा वहां पर अवेलेबल था, पर चाइना का कोई डेटा अवेलेबल नहीं था। Jack ma इंटरनेट से बहुत ज्यादा इंप्रेस हो गए थे और उन्होंने सोचा वो अपने देश के हर मिडिल क्लास बिजनेस को इंटरनेट से कनेक्ट कर देंगे। वो अपने देश चाइना गए और वहां पर एक वेबसाइट खोली जिसका नाम था चाइना पेजेस। इसका काम था बाकी मिडिल क्लास बिजनेसेस के लिए वेबसाइट्स क्रिएट करना, लेकिन कोई इन्वेस्टमेंट ना आने के बाद थोड़े सालों के बाद उन्हें यह भी बंद करनी पड़ी।
लेकिन हर बार की तरह इस बार भी jack ma ने हार नहीं मानी और कुछ सालों के बाद अपने सतारह दोस्त और पत्नी के साथ मिलकर एक नई वेबसाइट खोली जिसका नाम था alibaba डॉट कॉम, जिसका काम था कि एक्सपोर्टर्स अपने प्रोडक्ट्स इस वेबसाइट में डाल सकते थे और कस्टमर उसे डायरेक्टली खरीद सकते थे। मिडल मैन का कॉन्सेप्ट इसमें रिमूव कर दिया गया। पहले तीन साल तक उन्होंने इस कंपनी से कुछ पैसे नहीं कमाए, लेकिन अक्टूबर नाइनटीन नाइंटी नाइन में jack ma ने गोल्डमैन सैक्स से पांच मिलियन डॉलर रेज किए और सॉफ्ट बैंक से बीस मिलियन डॉलर्स। और दो हज़ार पाँच में alibaba में चालीस परसेंट शेयर लेके याहू ने एक बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर दिए और ये alibaba के लिए बहुत बड़ी सक्सेस थी और याहू के लिए बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट। सितंबर उन्नीस, दो हज़ार चौदह में alibaba पब्लिक हो गया और वो दुनिया का सबसे बड़ा I P O था, गूगल से भी बड़ा। उस दिन jack ma ने कहा कि आज हमें सिर्फ पैसे नहीं मिले हैं, आज हमें सारे दुनिया के लोगों का ट्रस्ट मिला है जिसे हमें हर हालत में मेंटेन रखना है। इसके बाद jack ma चाइना के रिचेस्ट आदमी बन गए जिनकी आज की नेट वर्थ है पच्चीस बिलियन डॉलर्स। दोस्तों, हम लोगों के साथ भी ऐसी बहुत सारी डिफिकल्टीज आती हैं, फेलियर्स आते हैं। तो अगर आपके साथ भी ऐसे फेलियर्स हुए हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख के आप बाकी गिगलर्स को बता सकते हैं। और साथ में अपने से ये भी प्रॉमिस कीजिए कि आप कभी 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 और कभी भी क्विट नहीं करेंगे। Jack ma की एक बहुत फेमस वर्डिंग है जो मुझे अच्छी लगती है। उन्होंने एक बार कहा था कि आज बुरा है, कल उससे भी ज्यादा बुरा होगा, लेकिन परसों आपकी जीत होगी। मैं उम्मीद करता हूं आपके साथ भी ऐसा ही होगा। Jai Hind. दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं ताकि हमें भी फीडबैक मिले और उसी टॉपिक्स को हम कवर करें। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का बटन दबा दीजिए ताकि आप ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस कभी मिस ना करें। और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताकि हमारा कॉन्फिडेंस बढ़े।